मॉर्निंग, आई होप सब लोग ठीक से होंगे। फ्रेंड्स, आज हमारी मार्केट कहाँ जाएगी, बाइंग में, सेलिंग में, गोल्ड के ऊपर आपको कौन सा ट्रेड लेना है, बाई करना है कि सेल करना है। एंड अगर आपके ट्रेड ऑलरेडी बाइंग या सेलिंग में लगे हैं, आप लोग नीचे कमेंट करो एंड वीडियो को कंप्लीट वॉच करो, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि आपको कौन से ट्रेड होल्ड करने हैं, बाइंग के या सेलिंग के होल्ड करने हैं या क्या करना है यहाँ पे। तो हम प्रॉपर यहाँ पे एनालिसिस करेंगे। उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा यहाँ पे। अगर आप चाहते हो कि जो ट्रेड मैं करता हूँ वही ट्रेड आपको फ्री में मिले, तो हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर अपने टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दे रखी है, वहाँ पे ज्वाइन होके मेरे से कांटेक्ट करो एंड मैं आपको अपने फ्री वाले वीआईपी ग्रुप के अंदर ऐड कर दूंगा। उसका क्या प्रोसेस है मैं आपको पर्सनली सेंड कर दूंगा। बाकी मैंने अपने चैनल के ऊपर वीडियो भी डाल के रखी है कि फ्री वीआईपी चैनल में, फ्री वीआईपी ग्रुप में कैसे ऐड होना, जाके वीडियो भी वॉच कर सकते हो। एंड साथ में हमने अकाउंट हैंडलिंग की भी यहाँ पे सर्विस स्टार्ट कर दी है, यानी अकाउंट आपका होगा, हम उसके ऊपर ट्रेड करेंगे, उसके लिए भी आप पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हो फुल डिटेल के लिए। तो चलिए, अभी मार्केट है हमारी 2648 के ऊपर एंड कल हमारी मार्केट जब वीकली में यहाँ पे स्टार्ट हुई थी तो 52 पे मार्केट ओपन हुई थी। देन मार्केट ने एक यहाँ पे लो लगाया था 43 का एंड उसके बाद यहाँ पे मार्केट गई हमारी ऊपर 66 तक। एंड हमने जो यहाँ पे कल ट्रेड किया था, हमने 63 से हमने सेलिंग की थी एंड 45 का हमारा टारगेट था, जो कि हमें यहाँ पे 45 मिल गया था। तो ऑलमोस्ट हमने यहाँ पे 150 180 पिप्स का प्रॉफिट कल के डे में बुक किया था। मार्केट ओपन होने के बाद फर्स्ट डे इस वीकेंड के अंदर डेढ़ सौ प्लस पिप का प्रॉफिट एक ही ट्रेड के अंदर। एंड मैंने अपने नॉर्मल ग्रुप के अंदर भी डाल दिया था, जिस, जिसकी लिंक मैंने नीचे दे रखी है, आप जाके वहाँ पे चेक कर सकते हो। टेलीग्राम, टेलीग्राम के अंदर भी हिस्ट्री है, वहाँ पे भी जाके आप चेक कर सकते हो। बट अब यहाँ से कौन सा पैटर्न बन रहा है, कौन सा ट्रेंड है, अभी आपके कौन से ट्रेड है, तो चलिए पहले हम यहाँ पे देखते हैं डेली बाइज के ऊपर। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपको डेली बाइज देखना है कि डेली के ऊपर अभी यहाँ के मार्केट कहाँ है। देखिए ये वीक से पहले दो जो कैंडल थी वो बाइंग के लिए बहुत स्ट्रांग थी, दैट मीन्स कि मार्केट हमारी बाइंग के लिए जाने वाली थी। एंड क्या मार्केट गई बाइंग के लिए कि नहीं, देखिए अगर आप डेली बाइज को वॉच करोगे तो डेली बाइज हमारी यहाँ पे क्लोज हुई थी एंड ऑब्वियसली आज भी मार्केट पहले इस बाइंग में गई, देन यहाँ पे हमारा एक सेलिंग एरिया था जिसके अंदर मार्केट वापस से फिर पहले मार्केट ओपन हुई एंड पहले स्ट्रॉन्ग बाइंग के लिए ही था। हमने भी 63 से सेलिंग स्टार्ट की थी बट मार्केट 66 तक गई एंड देन वापस एक रिवर्सल हमें मिलता है। तो डेली के अगर हम देखेंगे ऊपर तो हमारे पास कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट जोन्स है जो हमें मार्क्स करने चाहिए एंड ये आपको भी देखना है कि ये कुछ हमारे पैटर्न है। देखिए पहला तो हमारा है 2 4 ये वाला, ये तो ये है कि मार्केट यहाँ पे अभी नहीं आ रही है, ये कुछ हमारे जोन है जो इम्पोर्टेंट मैटर है यहाँ पे। बट अभी मार्केट ऐसा नहीं कि यहाँ पे आ रही है तो हमारे लिए उतना, बट फिर भी हम एनालिसिस के लिए हम इनको मार्क कर सकते हैं कि ये हमारे डेली बाइज के ऊपर कुछ पैटर्न्स है जो मार्केट के लिए इम्पॉर्टेंट है। एंड इसके बाद आता है हमारा फिर ये वाला एरिया, एंड लास्ट वन है हमारा ये जोन जहाँ से वापस मार्केट हम बोल सकते हैं कि बाइंग के लिए मार्केट वापस से कम बैक किया है मार्केट ने एक रिवर्सल के बाद। एंड ऊपर हमारा ऑल टाइम हाई है। अभी भी देखिए मैं आपको पहले बोल चुका हूँ कि पूरी पॉसिबिलिटीज़ है कि मार्केट ये लिक्विडिटी खाने जाएगी, क्योंकि लिक्विडिटी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है इसके अंदर। तो अभी तो इन दो के अंदर ही मार्केट ट्रेड कर रही है। ये है हमारा ऑल टाइम हाई जो रहा है एंड छब्बीस सौ के ऊपर। अभी मार्केट छब्बीस सौ पे आ जाए ऐसा नहीं होने वाला कि एकदम से मार्केट यहाँ पे छब्बीस सौ पे आ जाए डेली बाइज के अंदर। हम देखते हैं कि अब यहाँ से फोर आवर के ऊपर के फोर आवर के ऊपर हमें मार्केट क्या हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं यहाँ से मार्केट। ये देखिए फोर आवर के ऊपर अभी आ, हमने सिक्सटी थ्री से सेलिंग स्टार्ट किया है, तो बहुत से लोग अभी सेलिंग में होंगे। तो मेरा कहना है कि भाई ठीक है आप सेलिंग यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हो, बट अभी देखिए ये वाला जोन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है एज अ इंट्राडे के ऊपर। ये forty two six four zero तक मार्केट नहीं आई है, फोर्टी फाइव तक जो हमारा टारगेट था वहाँ तक ही आई, क्योंकि इसमें जो ये वाली कैंडल थी ये बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल थी। देखिए ये दिखाता हूँ मैं, ये वाली कैंडल, इसकी लिक्विडिटी मार्केट यहाँ पे खाने आई थी एंड ये मार्केट इसी एरिया को टच करके वापस यहाँ से गई। तो फोर्टी हमारा यहाँ नीचे है, ये फोर्टी है। तो मार्केट अगर वापस से फोर्टी पे आती है तो मेरे हिसाब से आपके पास एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी हो गई यहाँ से बाइंग का ट्रेड प्लान करने का। अगर फोर्टी से फिफ्टी, देखिए इस जोन के अंदर फोर्टी एंड थर्टी फाइव ये वाला एरिया है, यहाँ पे अगर आपको मान लो मार्केट अभी यहाँ से कंटिन्यू कर रही है, तो अगर मार्केट इस जोन में आती है, यहाँ से कहीं बाइंग का प्लान बनता है, तो यहाँ से बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी मार्केट में एंट्री करने के लिए। ऑलमोस्ट सिक्सटी फाइव एंड सेवेंटी तक का आप टारगेट यहाँ से लेके चल सकते हो। अभी जो है वो अब मार्केट थोड़ा सेलिंग के लिए जा रही है एंड इसका जो नीचे यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक है वो बनेगा फोर्टी थर्टी फाइव के बीच में। थर्टी फाइव के बीच में फोर्टी के लेकर जहाँ भी आपको अच्छा पैटर्न दिखेगा रिवर्सल, तो यहाँ से हम बाइंग प्लान करेंगे। ये पहला वाला है। अब मान लो जहाँ भी मार्केट है यहीं से मार्केट स्टार्ट करती है बाइंग, तो अब हम फोर टू आवर के ऊपर आएंगे कि देखिए यहाँ पे टू आवर के ऊपर अगर देखोगे तो एक बाइंग कैंडल है, वो फोर आवर के ऊपर कंटिन्यू दिखा रहा है लेकिन फोर टू आवर के ऊपर क्या है एक बाइंग कैंडल है। तो फिर हमारा फोर्टी फाइव का हम मार्क करेंगे कि अगर मार्केट इस फोर्टी फाइव के नीचे नहीं आती है जहाँ पे अभी टू आवर की कैंडल है, एंड यही टू आवर की कैंडल अगर फोर आवर में कन्वर्ट होती है बाइंग के लिए, एंड then ये इसको बीट करती है यहाँ पे, मतलब दैट इसको ब्रेक करती है ये फिफ्टी वन, यहाँ अगर ये होता है बाइंग कंटिन्यू, एंड then हम वन आवर के ऊपर जाएंगे एंड ये जो प्रीवियस डे मार्केट ओपन हुई थी, देखिए इस वाले पॉइंट से, ये पॉइंट है जहाँ से मार्केट ओपन हुई थी। अब इसको अगर वापस से ब्रेक करते हैं मार्केट बाइंग के लिए यहाँ से कंटिन्यू, कुछ इस तरह से, तो वापस फिर हम यहाँ से बाइंग की प्लान करेंगे एंड then हम सिक्सटी सिक्स का टारगेट वापस लेके जाएंगे जहाँ मार्केट जहाँ से रिवर्सल हुई थी। एंड यहाँ से अगर मार्केट कंटिन्यू करती है तो हम सेवेंटी फाइव तक का टारगेट भी लेके चल सकते हैं, अदरवाइज यहाँ से एक पुल बैक फिर से मिल सकता है मार्केट को एंड वापस सेवेंटी फाइव। तो इस तरह के अभी स्टार्टिंग ये वाले हैं, बट अब मैं इसको थोड़ा सा क्लियर करता हूँ कि हम अगर इसको फोर आवर के ऊपर अगर हम पैटर्न देखेंगे अभी कि मार्केट में बाइंग जोन है, बाइंग ट्रेंड चल रहा है, सेलिंग चल रहा है, तो देखिए थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर अगर हम थोड़ा मार्केट को वॉच कर रहे हैं तो हमें दिख रहा है कि मार्केट का एक जोन बना हुआ है और वो अब हम भी हम देख पा रहे हैं कि देखिए पहले ये वाला जोन था मार्केट का, इसके अंदर मार्केट ट्रेड करती है। अभी यहाँ कहीं ये देखे ब्रेक हुआ है तो यहाँ से हम इसको मार्क करेंगे कि अब ये बहुत डिसाइडिंग यहाँ पे एरिया है, ठीक है। ये वाला एरिया जो आपको मैंने पहले बोला कि इसके पास मार्केट आई है, तो अभी किस तरह हुआ है देखो मार्केट पहले यहाँ देखो ये वाला पॉइंट जो आपको मैंने पहले बताया, इस वाले पॉइंट के लिए मैं सर्कल से इसको मार्क करता हूँ, बहुत ध्यान से देखो। हमारा सर्कल कहाँ पे रहेगा, ये देखिए ये जो कैंडल यहाँ पे बनी है, ये वाला पॉइंट, ये सर्कल एंड आप फिर वापस ये सर्कल पे जान दो, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा करते हैं, इनका कलर हम थोड़ा सा चेंज करेंगे ताकि आपको क्लियर दिखे। देखो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट क्यों बने, देखो यहाँ से तो मार्केट एक व्यू में, लेकिन यहाँ पे जो है एक बहुत बड़ा ब्रेकडाउन हुआ एंड मार्केट ने फिर इसके ऊपर सपोर्ट लिया, यहाँ से वापस इस पॉइंट को कवर किया जहाँ से मार्केट ड्रॉप हुई थी, ये देखिए। एंड इसी पॉइंट के बाद मार्केट ने एक सपोर्ट लेके वापस एक स्ट्रॉन्ग बाइंग एंड अब ये जो है ये एक इंपॉर्टेंट किरदार प्ले करने वाला है, ये जो मैंने यहाँ पे आपको रिवर्सल में दिया। अब अगर मार्केट इसको ब्रेक नहीं करेगी तो ये मानकर चलो कि यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग बाइंग आएगी मार्केट के अंदर। ये वाला जो पैटर्न देखिए बना है यहाँ पे, ये जो सेलिंग के लिए आया ना, ये यहाँ पे डिमांड हो रही है। जितना यहाँ पे ये टाइम स्पेंड करेगा, यहाँ जब यहाँ से मान लो ये कुछ टाइम यहाँ पे स्पेंड करके वापस बाइंग के लिए जाएगा ना, उतना फोर्सफुली ये ऊपर भी जाएगी यहाँ से मार्केट, फिर फिर यहाँ से उतना हमारा बाइंग। क्योंकि अगर किसी को मैंने बोला यहाँ पे आपको दिख रहा है फोर्टी के थर्टी फाइव के बीच में मार्केट आते हुए एंड यहाँ से आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी अच्छी मिलती है बाइंग की तो मिस मत करना।
बाकी अगर हमारे वीआईपी ग्रुप में तो आपको परफेक्ट ट्रेड मिलेंगे, जैसे कि आज भी हमने ऑलमोस्ट 200 पिप के आसपास का प्रॉफिट बुक किया था। तो इस वाले जोन को आप मार्क कर लेना, ये वाला पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बट हाँ, अगर ये वाला यहाँ से देखो कंटिन्यू सेलिंग में आता है, ये इसको फॉलो नहीं करता, इस वाले स्पोर्ट को ब्रेक कर लेता है, मार्केट यहाँ आती है, तो फिर हमारा यहाँ पे थर्टी का जोन रहने वाला है। थर्टी से मार्केट वापस फिर सेलिंग के लिए जा सकती है, ठीक है। फिर मार्केट धीरे धीरे सेलिंग के लिए वापस छब्बीस सौ के लिए आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर भी फिर हम अगर देखेंगे एक्सपोर्ट ये थर्टी वाला एरिया भी रखता है। अगर फोर्टी पे नहीं, फोर्टी तो फिर थर्टी वाला एरिया हम मानकर चलेंगे कि यहाँ से हम कहीं बाइंग प्लान कर सकते हैं, कि ये भी एक बाइंग जोन है। बट अगर यहाँ से बाइंग नहीं बनती है तो फिर हम यहाँ पे इसको सेलिंग ट्रेंड कंटिन्यू मानेंगे, क्योंकि इसका लास्ट जोन जो है सेलिंग का वो यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ भी मार्केट लिक्विडिटी खाने के लिए आ सकती है, क्योंकि लिक्विडिटी तो यहाँ पर भी पड़ी है। ये अगर देखोगे आप, मार्केट यहाँ से ड्रॉप हुई है, इस वाले ये बड़ी कैंडल बनी थी इधर, ठीक है। ये यहाँ से टाइम स्पेंड किया, ये नहीं बोल ये यहाँ पे लिक्विडिटी खाली है, अब यहाँ से ऊपर गया है। अब लिक्विडिटी तो यहाँ भी पड़ी है ऊपर, तो उसको भी मार्केट स्वीप करने जा सकता है। एंड यहाँ भी नीचे भी है, तो पहले तो हमारा फोर्टी एट ये वाला एरिया डिसाइडिंग रहेगा एंड देन थर्टी, ठीक है, थर्टी वाला डिसाइडिंग रहेगा। तो ये दो एरिया इंपॉर्टेंट है, इसलिए नज़र बना के रखिएगा मार्केट के अंदर। अगर आप अभी बाइंग में हो तो फोर्टी मतलब फोर्टी आपका डिसाइडिंग एरिया, यहाँ से अगर बाइंग कंटिन्यू होती है तो होल्ड करो। अगर सेलिंग में हो आप तो सेलिंग में तो आज मार्केट स्टार्ट ही यहीं से हुई थी, इसी यही एरिया है, तो अगर यहाँ से सेलिंग कंटिन्यू नहीं होती है तो एग्जिट कर सकते हो आप। बाकी हमने आज सिक्सटी थ्री से सेलिंग स्टार्ट की थी एंड बहुत अच्छा प्रॉफिट बुक हुआ है आज का। तो अगर आप में से किसी को कोई डाउट है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में कोई भी डाउट आ रहा है ग्रुप में हमसे पूछ सकते हो। Thank you.